नमस्ते, मैं हूँ CA Kriti Agarwal from Dhar, Madhya Pradesh. FinTaxJunction में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बजट 2021 से जोड़े गए एक नए TDS सेक्शन पर। ये सेक्शन है 194Q, जहां पर आपको गुड्स परचेज करने पर 1 जुलाई 2021 से TDS डिडक्ट करना होगा। हाल ही में गवर्नमेंट ने 1 अक्टूबर 2020 से 50 लाख से ज़्यादा का माल सिंगल पार्टी को सेल करने पर TCS under section 206C 1H के प्रोविजन अप्लाई किए, जिस पर हम वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं, जिसके लिंक आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स दोनों में है। अब यही सेम प्रोविजंस 1 जुलाई 2021 से बायर पर भी TDS अंडर सेक्शन 194Q के रूप में एप्लीकेबल होंगे। ये सेक्शन कहता है अगर कोई बायर जिसका पिछले साल का टर्नओवर 10 करोड़ रुपए से ज़्यादा है और वो किसी सिंगल पार्टी से 50 लाख से ज़्यादा का माल खरीदता है या उसे एडवांस पेमेंट करता है तो उसे 0.1% TDS डिडक्ट करना होगा। और अगर आपके पास सामने वाली पार्टी का पैन नंबर नहीं है तो 5% का रेट होगा। अब देखते हैं कब ये सेक्शन एप्लीकेबल नहीं होगा। अगर आप 50 लाख से ज़्यादा की सर्विसेज परचेज कर रहे हैं तो ये सेक्शन एप्लीकेबल नहीं होगा, या फिर किसी अदर सेक्शन में ऑलरेडी उस पार्टी का TDS आप डिडक्ट कर रहे हैं तब भी ये प्रोविज़न एप्लीकेबल नहीं होंगे, या फिर आप किसी भी अदर सेक्शन में TCS अदर देन 206C 1H के रूप में कलेक्ट कर रहे हैं तब भी आपको इस सेक्शन में TDS डिडक्ट करने की ज़रूरत नहीं होगी। अब आप कंफ्यूज होंगे कि ऐसे ट्रांजैक्शंस जिस पर TDS और TCS दोनों अप्लाई होंगे उनकी वर्किंग कैसे होगी। तो इसका जवाब सेक्शन 206C 1H यानी TCS के सेक्शन में दिया गया है कि ऐसा कोई भी ट्रांजैक्शन जहां पर TDS और TCS दोनों साथ में अप्लाई हो रहे हैं वहां पर बायर सिर्फ TDS डिडक्ट करेगा और TCS उस ट्रांजैक्शन पर एप्लीकेबल नहीं होगा। इस नए सेक्शन को एक एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं। मान लीजिए बायर बी जिसका financial year 2021 में टर्नओवर रहा 9 करोड़, तब तो उसे TDS चेक करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर उसका टर्नओवर 11 करोड़ रहा तो उसे 1 जुलाई 2021 से ये चेक करना पड़ेगा कि उसने किसी पार्टी से 50 लाख से ज़्यादा के परचेज बिल लिए हैं या उसने 50 लाख से ज़्यादा का पेमेंट कर दिया है और बिल आना पेंडिंग है।
तो लेट सपोज उसके पास एक ऐसी पार्टी है जिससे उसे साठ लाख के बिल मिल चुके हैं, तो 50 लाख से ज़्यादा का पेमेंट यानी कि बचे हुए 10 लाख पर उसे 0.1% TDS डिडक्ट करना होगा और अगर उस पार्टी का पैन नंबर नहीं है तो 5% का रेट होगा। और इन बिल्स पर अब आपकी पार्टी TCS कलेक्ट नहीं करेगी। याद रहे 50 लाख की ये लिमिट 1 अप्रैल 2021 से ही कैलकुलेट की जाएगी। अब समझते हैं कि अगर कोई पार्टी TDS डिडक्ट करने में फेल हो जाती है तो उसका रिज़ल्ट ये होगा कि Income Tax के सेक्शन 40A IA में उस एक्सेस खर्चे का यानी कि हमारे एग्जाम्पल में 10 लाख के पेमेंट का 30% यानी 3 लाख उसकी इनकम में जुड़ जाएगा और उस पर टैक्स लगेगा। I hope ये नया सेक्शन आप लोगों को अब पूरी तरह से क्लियर है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन दबाएं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और like करें। Thank you.